ये सिंपल काइंड है जी। She said to me you are a lazy boy. Simple सा फ़िक्र है। साथ साथ इसके हम रूल्स पढ़ते जाएंगे, साथ साथ हम इनके सेंटेंसेस करते जाएंगे। सबसे पहले तो यह है कि she said, said to को हम सेड टू भी लिख सकते हैं, और अगर आप चाहें तो सेड टू की जगह आप लिख सकते हैं टोल्ड, ठीक है, मी वैसे आ जाएगा। जो सिंपल फ़िक्रा होता है जैसे ये है, कोमा हटाएंगे तो यहाँ दैट लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? दैट, ठीक है। जो सिंपल फ़िक्रा होता है उसमें कोमे की जगह दैट लग जाता है। यू जो है ये हमारा है सेकंड पर्सन, पर्सन है तो सारे पर्सन इकट्ठे पढ़ लेते हैं। जो है ना आई, ये आ गया फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन का मतलब जो बंदा बोल रहा होता है, और सेकंड पर्सन जिससे वो बात कर रहा होता है, और थर्ड पर्सन जो मौजूद नहीं होता। जब हम बात करते हैं कोई भी तो तीन आमतौर पर हो सकते हैं, या तो जो बात कर रहा है वो वो फर्स्ट पर्सन होता है, या जिससे बात की जा रही है वो सेकंड, और जिसके मुतल्लिक वो मौजूद नहीं है वो थर्ड हो जाएगा। फर्स्ट में हमारे पास आता है आई और we, second में आता है यू, और थर्ड में आता है ही, she, they, it, ठीक है। तो ये फर्स्ट पर्सन, ये सेकंड पर्सन, ये थर्ड पर्सन। इनके आगे फॉर्म्स भी होती हैं। आई की सेकंड फॉर्म होती है माई और थर्ड फॉर्म होती है मी। वी की सेकंड फॉर्म होती है ओवर और तीसरी होती है अस। यू की सेकंड फॉर्म योर और तीसरी दोबारा यू ही होती है, ठीक है। ही की सेकंड फॉर्म हिज और थर्ड फॉर्म हिम। शी की सेकंड फॉर्म हर और थर्ड भी हर। दे की सेकंड फॉर्म देयर और तीसरी फॉर्म होती है them. It, its, it. First person, second person, third person. जो फर्स्ट पर्सन है वो चेंज होता है सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। इसको सब्जेक्ट के साथ तब्दील करना है। ठीक है, सब्जेक्ट यानी शुरू में जो वर्ड होता है। अगर सेकंड पर्सन आएगा इसको ऑब्जेक्ट के साथ तब्दील करना है, ऑब्जेक्ट के साथ तब्दील करना है। ठीक है, ये अगर कोमे के बाद आ जाएं तो तब्दील नहीं होते, नहीं करना, इनको तब्दील नहीं करना। अगर सेकंड वाले हिस्से में आ जाएंगे, इधर आ जाएंगे तो चेंज नहीं करना। अब यू आ गया सेकंड पर्सन, किसके साथ? ऑब्जेक्ट के साथ। ऑब्जेक्ट कौन सा? इस वाले हिस्से में। अब ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है, तो यू को चेंज करना हमने इसके साथ। ठीक है, बस यहाँ पर रफ में लिख लें, यू की फॉर्म होती है you, your, you, और जो मी है वो आई की फॉर्म है, आई, माई, मी, तो मी आया हुआ है। अब यहाँ पर शुरू में जो यू है वो फर्स्ट फॉर्म वाला है, एंड पे आएगा तो लास्ट वाला होगा, तो जिसके नीचे जो आएगा उसके साथ तब्दील कर देना है। मी जो है वो असल में आई की फॉर्म है ना लास्ट वाली, लेकिन हमें कौन सी चाहिए? यू के नीचे जो आएगी, आई माई मी, तो यू को हम चेंज करेंगे आई के साथ। ठीक है, और जो टेंस है वो भी चेंज हो जाएगा। Is M R कौन सा है? अब यहाँ तब्दीलियाँ भी साथ साथ थोड़ी थोड़ी करके लिखते जाते हैं। तो अगर होगा present continuous, present continuous tense होगा, उसको तब्दील कर देना है पास्ट कंटिन्यूस टेंस के साथ। ठीक है ना, यानी प्रेजेंट कंटिन्यूस में क्या आता है? Is, M या आर। पास्ट कंटिन्यूस में क्या होता है? वाज या वर। तो अब आई के साथ क्या लग जाएगा? वाज, क्योंकि प्रेजेंट कंटिन्यूस है, पास्ट कंटिन्यूस में चेंज हो गया। आ लेजी बॉय, ये चेंज नहीं होंगे, ऐसे आ जाएगा। ठीक है, समझ आ गई। एक तब्दीली हमने ये की, सेड टू को हमने टोल्ड से बदला, कोमे की जगह दैट आ गया। सिंपल फिक्रे में ये चीज़ें करेंगे आप। You second person है, ऑब्जेक्ट के साथ चेंज होगा मी।
प्रेजेंट कंटिन्यूस पास्ट कंटिन्यूस में चेंज हो जाएगा। I hope आपको समझ आ गया होगा। और ओके।